नमस्कार दोस्तों, Divyabha Creativity Zone में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? माँ लक्ष्मी और विष्णु भगवान जी की कृपा आप सब पर बनी रहे। आज रंगभरी एकादशी है तो उससे रिलेटेड मैं बहुत सारी बातें आपसे शेयर करने जा रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। रंगभरी एकादशी होली से पाँच दिन पहले आती है। इस बार यह व्रत 17 मार्च को मनाया जाएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को रंगभरी एकादशी कहा जाता है। रंगभरी एकादशी को आमलकी एकादशी भी कहते हैं। मान्यता के अनुसार रंगभरी एकादशी का व्रत रखने से सभी तरह के पापों का नाश हो जाता है और पुण्य फल की प्राप्ति होती है। हिंदू शास्त्रों में रंगभरी एकादशी के दिन स्नान, दान, व्रत करने से हजारों गोदान के बराबर फल प्राप्त होता है। इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा की जाती है क्योंकि भगवान विष्णु आंवले के पेड़ में निवास करते हैं। इस बार यह व्रत रविवार को है तो इसलिए इसका महत्व और भी बढ़ जाता है क्योंकि रविवार का दिन विष्णु भगवान जी का दिन माना जाता है और इस दिन अगर एकादशी है तो इस दिन अगर आप व्रत रखें तो ये बहुत ही पुण्य माना जाता है। रंगभरी एकादशी के दिन व्यक्ति को सुबह उठकर स्नान करके और व्रत के नियमों का पालन करना चाहिए। रंगभरी एकादशी का महत्व काशी या वाराणसी में विशेष रूप से होता है क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान भोलेनाथ का गौना हुआ था। भगवान भोलेनाथ माता पार्वती के संग काशी में विराजमान हुए थे थे। इस उपलक्ष्य में बाबा विश्वनाथ के संग होली खेली जाती है और ऐसी मान्यता है कि भगवान भोलेनाथ स्वयं होली खेलने भक्तों के बीच काशी में आते हैं। भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए यदि आप काशी में नहीं रहते या नहीं जा सकते तो आप जहां हैं वहां सुबह स्नान करके भोले शंकर को एक लोटा जल, चंदन, अबीर, गुलाल और बेलपत्र ज़रूर चढ़ाएं, क्योंकि अगर आप ये चढ़ाएंगे तो आपको बहुत ही पुण्य की प्राप्ति होगी। ये एक उपाय भी है जो एकादशी के दिन ज़रूर करें, रंगभरी एकादशी के दिन। और आप सुबह उठकर अगर भोले भग नाथ भगवान जी और शंकर भगवान जी को जल चढ़ाते हैं तो आपकी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है वह ज़रूर पूरी होती है। शाम को पूजा पाठ करने के बाद आप सीधा ज़रूर निकालें। सीधा मतलब किसी पंडित जी को हम कुछ दान देते हैं या पंडित जी को नहीं दे सकते तो किसी गरीब को ज़रूर दान करना चाहिए। तो ये थी छोटी छोटी बातें रंगभरी एकादशी के बारे में। ये एकादशी आपके जीवन में बहुत सारी सुख समृद्धि लेकर आए। इसी के साथ मैं वीडियो एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल Divyabha Creativity Zone को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान, जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।